लिखो नेक्स्ट हेडिंग डालो वहाँ पे। लास्ट क्लास में हमने क्या देखा था, टॉर्क किसके अबाउट, पॉइंट के अबाउट। तो नेक्स्ट हेडिंग डालो वहाँ पे, टॉर्क अबाउट एन axis. तो कई बार हम लोग टॉर्क किसके अबाउट कैलकुलेट करते हैं, कई बार हम टॉर्क कैलकुलेट करते हैं पॉइंट के अबाउट, और कई बार टॉर्क हम कैलकुलेट करते हैं किसके अबाउट, axis के अबाउट। अब जैसे देखो ना, जैसे मैं अगर बोल रहा हूँ ये तुम्हारा डोर है, ये डोर है, डोर का यहाँ पे क्या है, हैंडल है। और अगर हम डोर की बात करें तो कई बार देखा होगा डोर में इस तरह से हिंजेस लगी होती नहीं होती है, और ये फिर हिंजेस यहाँ पे किसी axis से कनेक्टेड होती कि नहीं होती है वहाँ पे, है कि नहीं। और जब डोर पे हम फोर्स लगाते हैं तो ये डोर वहाँ पे क्या होता है, रोटेट करता है। अब बताओ यहाँ पे जब हम डोर पे फोर्स लगाएँगे तो डोर क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है। इसका मतलब है कि यहाँ पे टॉर्क बन रहा है कि नहीं बन रहा है। और बॉडी जो है, बॉडी बताओ इस axis के अबाउट रोटेट करती नहीं रोटेट करती है। या तो ये डोर क्लॉकवाइज रोटेट करेगा या फिर ये डोर कैसा रोटेट कर रहा होगा, एंटी क्लॉकवाइज। तो यहाँ पे हम बात कर रहे होंगे किसकी, टॉर्क की बात कर रहे होंगे अबाउट एन axis. तो सबसे पहले इसकी डेफिनेशन लिखो जरा। तो लिखो वहाँ पे, the torque of a force F, the torque of a force F about an axis, the torque of a force F about an axis AB, या ऐसा लिखो about an axis, the torque of a force F about an axis is defined, is defined as the component of torque. The torque of a force about an axis is defined as the component of torque, is defined as component of torque of F about any point O, about any point O on the axis, about any point on the axis, along the axis, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ पे, the torque of a force about an axis, मान लो axis को नाम दे दो ए बी, मैं डायग्राम ड्रॉ करता हूँ फिर वहाँ पे, तो लिखो वहाँ पे the torque of a force about an axis A B is defined as the component of torque of F about any point O, about any point O on the axis AB along the axis AB, along the axis AB. अब देखो इसका मतलब क्या है। यहाँ पे अब मैं क्या बोल रहा हूँ, यहाँ पे हमारे पास एक रिजिड बॉडी है, यहाँ पे हमारे पास एक रिजिड बॉडी है और ये रिजिड बॉडी यहाँ पे इस axis के अबाउट रोटेट कर सकती है। तो ये एक रिजिड बॉडी है और ये रिजिड बॉडी अपनी इस axis ए बी के अबाउट क्या कर सकती है, रोटेट कर सकती है। अब मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे एक पॉइंट लिया। अब देखो इस पॉइंट पे हम कर क्या रहे हैं, इस पॉइंट पे हम फोर्स इस तरह से अप्लाई कर रहे हैं अंदर की ओर। चाहो तो फोर्स अंदर की ओर अप्लाई कर दो, चाहे तो फोर्स तुम अप्लाई कर दो बाहर की ओर। तो इस डायग्राम में ये axis मेरी कौन सी है, एक्स, ये हो गई वाई। तो जो भी बॉडी है, बॉडी किस axis के अबाउट रोटेट कर सकती है? बॉडी जो है, बॉडी वाई axis के अबाउट यहाँ पे रोटेट कर सकती है। अब ये तुम्हारी वाई axis है, यहाँ पे एक पॉइंट है, जिस पॉइंट पे हमने फोर्स अप्लाई किया है कहाँ पे, अंदर की ओर। और कई बार क्या होता है, जब अंदर की ओर सिंबल शो करना होता है तो हम इस तरह से सर्कल के अंदर क्रॉस लगा देते हैं। तो सर्कल के अंदर अगर मैंने क्रॉस लगाया तो इसका मतलब है कि डायरेक्शन कहाँ है, अंदर की ओर। तो ये तुम्हारी axis है और फोर्स हमने ऐसे अंदर की ओर लगाया है। इतनी चीज क्लियर हुई? अब जिस इस पॉइंट पे जो हम फोर्स अप्लाई कर रहे हैं उस फोर्स को नाम दे दो एफ। अच्छा, इस फोर्स का टॉर्क हमें किसके अबाउट कैलकुलेट करना है? इस फोर्स नहीं, इस फोर्स का टॉर्क हमें कैलकुलेट करना है अबाउट axis A B. तो हम लोग कैलकुलेट क्या करना चाहते हैं, हम, हम ए बॉडी पे टॉर्क कैलकुलेट करना चाहते हैं अबाउट axis A B. अब देखो जिस axis के अबाउट, जिस axis के अबाउट हमें टॉर्क कैलकुलेट करना है उस axis पे कहीं पे भी तुम एक पॉइंट मार्क कर दो, कहीं पे भी। तो मान लो यहाँ पे मैंने एक पॉइंट मार्क कर दिया P।
समझ में? जिस axis के अबाउट हमें टॉर्क कैलकुलेट करना है, उस axis पे कहीं पे भी तुम एक पॉइंट मार्क कर दो पी। अब जिस पॉइंट पे हमने फोर्स अप्लाई किया है, पी पॉइंट से उस फोर्स की ओर ड्रॉ करो यहाँ पे पोजीशन वेक्टर आर. क्लियर इतना? अच्छा, अब देखो जरा डायग्राम में ऐसा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ये तुम्हारी axis है कि नहीं? ये axis है, ये तुम्हारा यहाँ पे कौन सा वेक्टर आ गया? पोजीशन वेक्टर आर. अच्छा, ये जो आर वेक्टर है बताओ किस प्लेन में? एक्स वाई प्लेन में। फोर्स कहाँ पे? क्या अबे फोर्स जेड के अलोंग है कि नहीं है? समझ में क्या बोल रहा हूँ? मैंने बोला कि जब पी पॉइंट से हमने पोजीशन वेक्टर ड्रॉ किया तो पोजीशन वेक्टर तो एक्स वाई प्लेन में, फोर्स किसमें? जेड में। अच्छा, ये एफ वेक्टर है कि नहीं है? ये आर वेक्टर है। दोनों वेक्टर के बीच में एंगल मिलेंगे जब दोनों के टेल टू टेल वहाँ पे क्या होंगे? अब बताओ जेड axis हमेशा एक्स वाई पे कैसी होती है? एक्स वाई प्लेन पे। तो ये अगर फोर्स वेक्टर है और ये अगर पोजीशन वेक्टर है तो दोनों कितना एंगल फॉर्म कर रहे होंगे? 90 डिग्री। अच्छा, टॉर्क का फॉर्मूला क्या था? जब भी हम टॉर्क की बात करते हैं तो जो टॉर्क था, टॉर्क को हम बेसिकली क्या लिखते थे? टॉर्क को हम लिखते थे वहाँ पे आर क्रॉस एफ, यही लिखते नहीं लिखते थे वहाँ पे? अब ये ध्यान ना, ये तुम्हारा आर वेक्टर है और इस डायरेक्शन में अंदर की ओर जा रहा है एफ, दोनों के टेल टू टेल मीट कराओगे तो एंगल कितना आ गया? तो अगर 90 डिग्री एंगल होगा तो टॉर्क का मैग्नीट्यूड कितना होगा? टॉर्क का मैग्नीट्यूड हो जाएगा आर एफ साइन 90 डिग्री। तो जो भी टॉर्क रहेगा बताओ, टॉर्क आर इंटू एफ होगा कि नहीं होगा वहाँ पर? अच्छा, जब भी हम टॉर्क कैलकुलेट करते हैं तो वहाँ पे प्रॉपर्टी लिखवाई थी कि जो भी टॉर्क रहेगा वो हमेशा परपेंडिकुलर होगा आर वेक्टर पे और साथ में हमेशा परपेंडिकुलर होगा एफ वेक्टर पे। तो जब भी हम टॉर्क की बात करेंगे, टॉर्क होगा परपेंडिकुलर आर पे, टॉर्क होगा परपेंडिकुलर होगा एफ पे। अब बताओ टॉर्क का डायरेक्शन क्या है? बोलो, यहाँ पे इस डायग्राम में टॉर्क का डायरेक्शन क्या है? हाँ बोलो क्या है? अबे ये आर है, ये कौन सा है? एफ। इन दोनों के टेल टू टेल को मीट कराया तो ऐसा आया कि नहीं है? अब टॉर्क का अगर मुझे डायरेक्शन फाइंड आउट करना है तो आर क्रॉस एफ करोगे नहीं करोगे? टॉर्क किस पे परपेंडिकुलर होगा? टॉर्क आर और एफ के प्लेन पे परपेंडिकुलर होगा कि नहीं होगा? तो हम परपेंडिकुलर किस पे ड्रॉ कर दें? हम परपेंडिकुलर इस तरह से आर पे ड्रॉ करें नहीं ड्रॉ करें?
आएगा नहीं समझ में? तो यहाँ पे अगर तुम टॉर्क देखोगे तो बताओ टॉर्क जो रहेगा वो क्या इस तरह से परपेंडिकुलर होगा क्या? आएगी समझ में? जब हम टॉर्क की बात कर रहे हैं तो वो आर और एफ का जो प्लेन रहेगा उस पर क्या होगा? परपेंडिकुलर होगा। तो टॉर्क को हमने ड्रॉ कर दिया आर पे परपेंडिकुलर वहाँ पे, देखो है कि नहीं वहाँ पे। अच्छा, अब ये जो एंगल है ना, जो पोजीशन वेक्टर आर रहा होगा वो axis से कुछ एंगल फॉर्म करेगा या नहीं फॉर्म करेगा, तो उसको हम थीटा लिखेंगे नहीं लिखेंगे? अगर हम पोजीशन वेक्टर आर की बात कर रहे हैं तो आर axis से कुछ थीटा एंगल फॉर्म कर रहे हैं नहीं फॉर्म कर रहा है। ये एंगल अगर थीटा है तो ये एंगल कितना? अच्छा बताओ टॉर्क के कंपोनेंट कितने होंगे? टॉर्क के दो कंपोनेंट होंगे। बताओ एक जो कंपोनेंट आएगा टॉर्क का वो axis के अलोंग कितना होगा? तो टॉर्क का जो कंपोनेंट आएगा axis के अलोंग वो टॉर्क टाउ साइन थीटा होगा कि नहीं होगा वहाँ पे? अभी अगर हम बात करें इस टॉर्क की तो ये टॉर्क axis के अलोंग नहीं है। अब इस टॉर्क के दो कंपोनेंट होंगे, एक कंपोनेंट क्या होगा axis के अलोंग होगा और एक कंपोनेंट क्या होगा axis के। तो जो axis के अलोंग कंपोनेंट होगा वो टाउ साइन थीटा होगा कि नहीं होगा? तो अब हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे कि जो भी टॉर्क बन रहा है ए बी axis के अलोंग, ए बी axis के अलोंग जो टॉर्क बन रहा है वो टाउ साइन थीटा है कि नहीं है वहाँ पे? और टाउ की वैल्यू कितनी थी? तो ये अगले स्टेप में आर एफ साइन थीटा लिखेंगे ही नहीं लिखेंगे आप? तो हमें अगर देखो, हमें अगर axis के अबाउट टॉर्क कैलकुलेट करना है तो axis पे कोई भी तुम क्या करो, एक पॉइंट लो, उस पॉइंट से पोजीशन वेक्टर ड्रॉ कर दो। अब जो भी टॉर्क आएगा उस टॉर्क का हम कंपोनेंट लेंगे किसके अलोंग, axis के अलोंग। तो axis के अलोंग जो कंपोनेंट बनेगा वही हमारा क्या होगा, टॉर्क अबाउट एन axis होगा वहाँ पे। अब इसको अगर तुम सिंप्लीफाई करोगे तो ए बी axis के अबाउट जो टॉर्क आएगा वो F into R sine theta होगा कि नहीं होगा वहाँ पे? होगा यहाँ पे। अब डायग्राम में देखो जरा, ये डिस्टेंस क्या है बताओ, ये axis से परपेंडिकुलर है, ये हमने axis ली है, axis पे हमने क्या ड्रॉ कर दिया है? परपेंडिकुलर ड्रॉ किया। अब इस डिस्टेंस को वहाँ पे बोल दो आर डैश, तो चेक करो डायग्राम में sine theta R dash by R के बराबर है कि नहीं होगा। जब एंगल कैलकुलेट करने जाओगे तो साइन थीटा हो जाएगा आर डैश अपॉन are, तो आर डैश की वैल्यू क्या होगी? आर डैश की वैल्यू वहाँ पे आर साइन थीटा होगी। देखो है कि नहीं वहाँ पे। अब यहाँ पे वैल्यूज जो आएगी, फॉर्मूला क्या बन जाएगा? जब हम ए बी axis के अबाउट टॉर्क कैलकुलेट करेंगे, जब हम ए बी axis के अबाउट टॉर्क कैलकुलेट करेंगे तो वो टॉर्क वहाँ पे क्या होगा? वो टॉर्क वहाँ पे हो जाएगा एफ इंटू, अब बताओ आर डैश क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? देखो ये तुम्हारी axis थी, ये तुम्हारी axis थी, ये तुम्हारा वहाँ पे क्या था? फोर्स था। अब बताओ ये जो डिस्टेंस आएगा यहाँ से यहाँ तक वो क्या है? फोर्स की लाइन ऑफ एक्शन का axis से परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो फॉर्मूला वही निकल के आ रहा है। फॉर्मूला क्या निकल के आ रहा है? टॉर्क जब कैलकुलेट करने जाओगे तो वो यहाँ पे होगा फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, और ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस कहाँ से कैलकुलेट किया जाएगा? ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस कैलकुलेट किया जाएगा फ्रॉम the axis. इससे पहले हमने टॉर्क का फॉर्मूला क्या लिखा था? फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, लेकिन वो परपेंडिकुलर डिस्टेंस कहाँ से लिया गया था? पॉइंट से लिया गया था। तो अगर हमें axis के अबाउट टॉर्क कैलकुलेट करना होगा तो हम axis से परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या करेंगे? मेजर करेंगे। अगर पॉइंट के अबाउट टॉर्क कैलकुलेट करना है तो पॉइंट से परपेंडिकुलर डिस्टेंस लेंगे, axis के अबाउट टॉर्क कैलकुलेट करना है तो हम axis से परपेंडिकुलर डिस्टेंस ले लेंगे। अच्छा, फिर से इस डायग्राम को देखो, ये तुम्हारी axis थी कि नहीं थी? अगर मान लो हमने पोजीशन वेक्टर आर डैश के अलोंग लिया होता, अभी हमने पोजीशन वेक्टर आर लिया है कि नहीं लिया, वो किसी एंगल पे लिया है। अब मैं अगर बोल रहा हूँ कि जो आर डैश है उसी के अलोंग तुम पोजीशन वेक्टर ले लो, तो पोजीशन वेक्टर axis के परपेंडिकुलर हो गया कि नहीं हो गया? अब बताओ फोर्स कहाँ पे होगा? फोर्स ऐसा अंदर की ओर गया कि नहीं गया? तो ये तुम्हारा फोर्स था, ये तुम्हारा वहाँ पे क्या हो गया? आर डैश हो गया। अब करो जरा आर क्रॉस एफ। अब जब तुम आर क्रॉस एफ करोगे तो टॉर्क axis के अबाउट ही बनेगा। इससे पहले क्या हो रहा था? इससे पहले ये आर था, ये एफ था, तो टॉर्क axis के अलोंग नहीं बन रहा था, टॉर्क axis से कुछ एंगल फॉर्म कर रहा था। तो जब हम परपेंडिकुलर डिस्टेंस लेते हैं तो वहाँ पे टॉर्क किसके अबाउट निकल के आ जाता है? वहाँ पे टॉर्क निकल के आ जाता है अपने आप किसके अबाउट? axis के अबाउट। क्लियर इतना वहाँ पे? रब करो इतना। अब देखो, इससे पहले मैंने क्या बोला था? मैंने बोला था यहाँ डायग्राम में कि अगर ये हमारा डोर है, ये हमारा डोर है, यहाँ पे डोर का हैंडल था और यहाँ पे हमने शो करी थी axis. इस axis के अबाउट ये डोर वहाँ पे क्या होता है? हिंज्ड होता है कि नहीं होता है? अच्छा, अब जैसे अगर डायग्राम देखोगे तो ये जो डोर है, बताओ ये डोर की ये axis है कि नहीं है? बेसिकली हिंज है जिसके अबाउट ये डोर क्या करेगा? रोटेट करेगा। अब बताओ अगर मैं फोर्स यहाँ पे लगाऊँ डोर पे तो कुछ होगा क्या? नहीं होगा। क्यों? क्योंकि अगर हमने फोर्स यहीं पे लगाया, अगर हमने फोर्स यहीं पे लगाया तो बताओ उस फोर्स का axis से कोई परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकलेगा क्या? नहीं। भाई जब भी हमें टॉर्क कैलकुलेट करना है axis के अबाउट तो फॉर्मूला क्या है? फोर्स इनटू axis से परपेंडिकुलर डिस्टेंस। अगर axis से परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा तभी जाके ये डोर क्या होगा? ओपन होगा। अच्छा, अगर कोई पर्सन यहाँ पे फोर्स लगाता है और यहाँ पे फोर्स लगाता है, सेम अमाउंट का, सेम अमाउंट का फोर्स हम ऐसे बाहर की ओर लगा रहे हैं, सेम अमाउंट का फोर्स यहाँ पे हम लगा रहे हैं, बताओ किस केस में डोर को रोटेट करना इजी हो जाता है? फोर्स जितने क्या होगा, ज्यादा डिस्टेंस पे होगा। जैसे अगर इस डोर पे अगर हम यहाँ पे फोर्स लगाएँगे तो, तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये है कि नहीं है? परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये, और ये तुम्हारी axis है, तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस जब ज्यादा होता है तो रोटेट करना क्या होता है? इजी होता है। लेकिन अगर इसी डोर को अगर हम यहाँ पे फोर्स लगाएँ, ये भी फोर्स है कि नहीं है? अब लगाओ फोर्स जरा, खुलेगा डोर? क्यों? क्योंकि डिस्टेंस वहाँ पे क्या हो गया? कम हो गया। सिमिलरली देखो, अगर ये डोर खुला हुआ है, अब ये डोर रोटेट कर रहा है, अब मान लो इसी फोर्स को हम ऐसे लगाएँ, ऐसे, तो कुछ होगा क्या? समझे क्या बोल रहा हूँ मैं? अरे इसको पकड़ो हाथ देखो और खींचो अपनी ओर। हाँ तो और कौन खींचेगा? आप खींचो रहा, अपनी ओर खींचो। अरे देखो, इसको ऐसे खींच सकते ही नहीं खींच सकते। एक तो, एक तो ये खींचना हो गया, एक मैं बोल रहा हूँ इसी हैंडल को अपनी ओर खींचो, अपनी ओर। हाँ, अब कुछ हो रहा है क्या? क्यों नहीं हो रहा है?
अरे क्योंकि इसका फोर्स ऐसे आ रहा है कि नहीं आ रहा है, और ये जो फोर्स की लाइन ऑफ एक्शन है वो कहां से पास कर रही है? axis से। तो ये चीज ध्यान रखना है, अगर axis से परपेंडिकुलर डिस्टेंस जीरो होगा तो टॉर्क भी वहां पे क्या होगा? जीरो होगा। तो अगर हमें किसी बॉडी को axis के अबाउट रोटेट कराना है तो वहां पे टॉर्क की जरूरत पड़ेगी, और टॉर्क किस पे डिपेंड कर रहा होगा? टॉर्क डिपेंड कर रहा होगा perpendicular distance from the axis. जितना ज्यादा परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा टॉर्क उतना ही क्या बनेगा? ज्यादा बनेगा। अच्छा अब देखो मैंने क्या बोला है, मैंने यहां पे ऐसा बोला कि नहीं बोला? अगर कोई पर्सन यहां पे ऐसा फोर्स लगाएगा तो डोर रोटेट करेगा क्या? नहीं रोटेट करेगा। क्यों नहीं रोटेट करेगा? क्योंकि इस फोर्स की जो लाइन ऑफ एक्शन है वो कहां से पास कर रही है? axis से। तो अगर कोई फोर्स axis से पास करेगा तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस जीरो, तो टॉर्क भी क्या हो गया? तो टॉर्क जीरो होता है। पहला केस क्या है टॉर्क को जीरो करने के लिए? कि जो भी फोर्स हम अप्लाई कर रहे हैं वो axis से ही क्या कर जाए, पास कर जाए, तो उस केस में टॉर्क जीरो होगा कि नहीं जीरो होगा? अच्छा अब इमेजिन करो जरा, जो भी डोर है, अभी इस केस में डोर केवल किसके अबाउट रोटेट कर सकता है? ये axis कौन सी ली थी हमने यहां पे? ये एक्स थी, ये। तो अभी हम जिस डोर की बात कर रहे हैं, बताओ ये डोर केवल वाई के अबाउट रोटेट कर सकता है, नहीं रोटेट कर सकता है? अब इमेजिन करके बताओ कि अगर मैंने कोई फोर्स ऐसे अप्लाई किया, बताओ इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस है कि नहीं? देखो पहला केस क्या लिया, ये axis, ये फोर्स, परपेंडिकुलर डिस्टेंस है कि नहीं है? परपेंडिकुलर डिस्टेंस यहां पे जीरो, तो टॉर्क क्या हो गया? अब मैंने फोर्स ऐसा अप्लाई किया, बताओ इस फोर्स का इस axis से परपेंडिकुलर डिस्टेंस है कि नहीं है? है। लेकिन बताओ इमेजिन करो अगर हम इस तरह से फोर्स अप्लाई करते हैं डोर के ऊपर, तो ये डोर वाई के अबाउट कभी रोटेट कर पाएगा क्या? नहीं। तो ये भी ध्यान रखना है कि अगर कोई फोर्स, अगर कोई फोर्स axis के क्या है, पैरेलल है, अगर कोई फोर्स पैरेलल टू axis है तो उस केस में भी टॉर्क वहां पे क्या होगा, जीरो होगा। तो ये चीज ध्यान रखना है। दो केस हैं जहां पे टॉर्क क्या होगा, axis के अबाउट जीरो हो जाएगा। या तो फोर्स की लाइन ऑफ एक्शन axis से पास कर जाए, या फिर फोर्स axis के क्या हो जाए, पैरेलल हो जाए।
अच्छा सोच के बताओ, अगर हम फोर्स ऐसा लगाने की कोशिश करेंगे तो ये डोर किसके अबाउट रोटेट करने की कोशिश करेगा? अबे ऐसे रोटेट कर जाएगा क्या? ऐसे? अबे इसी हत्ते पे अगर हम फोर्स ऐसे ऊपर की ओर लगाएँगे, ऐसे ऊपर की ओर लगाएँगे तो डोर ऐसा टर्न करने की कोशिश करने की कोशिश करेगा, तो वो axis कौन सी होगी मेरी? Z। तो अगर तुमने यहाँ पे फोर्स ऊपर की ओर लगाया तो ये जो डोर रहेगा ना वो y के अबाउट रोटेट करने की कोशिश करेगा, वो रोटेट करने की कोशिश करेगा किसके अबाउट? आएगा नहीं है? करके देखो, आर क्रॉस एफ करोगे ना तो इसके अबाउट बन जाएगा। भाई देखो ना, इसको तुम ऐसा एक्सटेंड कर दोगे आर वेक्टर, ये हो गया, करो आर क्रॉस एफ। अब बताओ axis कौन सी बन जाएगी? जेड हो जाएगी। तो फोर्स का या तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस जीरो हो जाए तब टॉर्क जीरो होगा, या फिर फोर्स axis के क्या हो जाए, पैरेलल हो जाए, उस केस में भी टॉर्क क्या होगा, जीरो हो जाएगा। लिखा इतना? करूं रब मैं इतना? चलो कैलकुलेट करके देखो जरा। लास्ट क्लास में हमने डायग्राम ड्रॉ किया था, यहाँ पे स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग से एक बॉल कनेक्टेड है। हमारे पास स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग से एक बॉल कनेक्टेड है, बॉल का मास m, length कितनी L। अच्छा, अब ये जो बॉल है, ये बॉल इस तरह से थीटा एंगल पे रोटेट कर रही है। तो जो भी बॉल है, बॉल को हम इस तरह से थीटा एंगल पे क्या कर रहे हैं, रोटेट करा रहे हैं। अच्छा बताओ, जब ये बॉल इस तरह से थीटा एंगल पे रोटेट करेगी तो ज्योमेट्री किसकी फॉर्म कर रही है, कोन की। अब मैंने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे कुछ पॉइंट मार्क किए। ये क्या सर्कल का सेंटर होगा कि नहीं होगा? तो इसको बोलो सी। यहाँ पे एक पॉइंट लिया ए। अब देखो कैलकुलेट क्या करना है, find out the torque of, find out the torque of tension and mg force, find out the torque of, find out the torque of tension and mg force, find out the torque of tension and mg force about, अब तीन चीजें लिखो, पहला लिखो अबाउट, पहला लिखो पॉइंट ए, दूसरा लिखो अबाउट पॉइंट सी। पहला बोला अबाउट ए, दूसरा मैंने बोला अबाउट सी, और तीसरा लिखो about axis A C, about axis A C. तो मैंने टॉर्क कैलकुलेट करने के लिए बोला है, पहले दो केस में पॉइंट के अबाउट है और तीसरे केस में टॉर्क किसके अबाउट है, एक्सिस के। अब चेक करो आंसर क्या आता है। जब हम फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ करेंगे, फोर्सेस कौन कौन से शो किए थे? एक तो यहाँ पे शो किया था एमजी, दूसरा वहाँ पे क्या था, टेंशन टी। ये जो डिस्टेंस है, इस डिस्टेंस को हमने डिफाइन किया था सर्कल का रेडियस are. अब बताओ आर और एल में रिलेशन है कि नहीं है? और रिलेशन क्या होगा? रिलेशन हो जाएगा sine theta equals to R by L. बताओ रिलेशन यही है कि नहीं है? तो जब आर आएगा तो आर की जगह वहाँ पे हम पुट करेंगे एल साइन थीटा, है इतना? अच्छा, अब ये बताओ सबसे पहले, सबसे पहले हमें कैलकुलेट करना है टॉर्क अबाउट पॉइंट ए।
अच्छा बताओ, टेंशन की जो लाइन ऑफ एक्शन है वो axis से पास कर रही नहीं पास कर रही है? टेंशन की लाइन ऑफ एक्शन axis से पास कर रही है, तो वहाँ पे हमने क्या बोला था? तो वहाँ पे हमने बोला था टेंशन का जो टॉर्क रहेगा अबाउट पॉइंट ए वो जीरो होगा कि नहीं जीरो होगा? अच्छा, सिमिलरली अगर हमें ग्रेविटी का टॉर्क कैलकुलेट करना है अबाउट पॉइंट ए तो क्या लिखोगे वहाँ पे? अगर हमें mg का टॉर्क कैलकुलेट करना है अबाउट पॉइंट ए तो आप क्या करोगे वहाँ पे? अब बताओ ए पॉइंट से हम परपेंडिकुलर डिस्टेंस देखेंगे नहीं देखेंगे? अब बताओ ए पॉइंट से लाइन ऑफ एक्शन का परपेंडिकुलर डिस्टेंस are है कि नहीं है? तो टॉर्क क्या हो जाएगा? टॉर्क हो जाएगा M G into R, R का मतलब एल साइन थीटा है कि नहीं यहाँ पे? तो ये हो गया टेंशन और एम जी का टॉर्क अबाउट पॉइंट ए। बताओ सेकंड केस में हमें टॉर्क किसके अबाउट देखना है? सेकंड केस में हमें टॉर्क देखना है अबाउट पॉइंट बी। अच्छा, अबाउट पॉइंट सी। तो फर्स्ट केस में टॉर्क था about point A, second case में टॉर्क कैलकुलेट करना है अबाउट पॉइंट सी। अच्छा, आप सी पॉइंट के अबाउट टॉर्क लिखोगे तो कैसे लिखोगे वहाँ पे? बोलो क्या करें सी पॉइंट के अबाउट टॉर्क अगर लिखना है तो?
सर टेंशन के कंपोनेंट
ये तो टेंशन के कितने कंपोनेंट बनेंगे यहाँ पे? अगर हम टेंशन को रिजॉल्व करना चाहें तो टेंशन के कंपोनेंट कितने बनेंगे? ये एंगल थीटा है कि नहीं है? यहाँ पे एक कंपोनेंट जो आएगा टी कॉस थीटा आएगा और दूसरा कंपोनेंट यहाँ पे क्या होगा? टी साइन थीटा आएगा। बताओ टी साइन थीटा की लाइन ऑफ एक्शन सी से पास करी नहीं पास कर रही है? तो टी साइन थीटा का टॉर्क तो जीरो होगा। बताओ टी कॉस थीटा का टॉर्क बनेगा कि नहीं बनेगा? तो हम कैलकुलेट करने जा रहे हैं टेंशन का टॉर्क अबाउट पॉइंट सी। बताओ टी कॉस थीटा का परपेंडिकुलर डिस्टेंस are होगा कि नहीं होगा वहाँ पे? भाई सी पॉइंट से देखो, सी पॉइंट के अबाउट देखोगे टी कॉस थीटा ऊपर परपेंडिकुलर डिस्टेंस are, तो जो टॉर्क बनेगा वो हो जाएगा T cos theta into R. होगा इतना। अब टी की वैल्यू कितनी?
जो टी रहेगा, टी की वैल्यू कितनी है? सर्कुलर मोशन में हमने ये प्रॉपर्टी पढ़ी थी कि जब भी कोई पार्टिकल सर्कुलर पाथ पे मूव करेगा तो टी साइन थीटा वहाँ पे सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करेगा और टी कॉस थीटा किसको बैलेंस कर देता है? बताओ, ये न्यूटन लॉ से था कि नहीं था वहाँ पे? तो टी की जगह हम क्या पुट कर सकते हैं, या टी कॉस थीटा की जगह हम सीधे क्या पुट कर दें, और आर का मतलब, तो चेक करो यही टेंशन का टॉर्क होगा कि नहीं होगा वहाँ पे, M G L sine theta वहाँ पे। देखो सही लिखा ही नहीं लिखा वहाँ पे। हम्म, अच्छा, अब एम जी का टॉर्क क्या होगा अबाउट पॉइंट सी? अगर हमें एम जी का टॉर्क कैलकुलेट करना है अबाउट पॉइंट सी, तो अब क्या लिखोगे वहाँ पे? अब सी पॉइंट के अबाउट अगर हमें एम जी का टॉर्क कैलकुलेट करना है तो वो हो जाएगा एम जी इंटू are. देखो है कि नहीं आप? तो अगले स्टेप में इक्वेशन क्या बन जाएगी? अगले स्टेप में बन जाएगी एम जी आर का मतलब फिर से बताओ यही एम जी का टॉर्क है कि नहीं अबाउट पॉइंट सी? बताओ लास्ट केस में क्या कैलकुलेट करना है? लास्ट केस में टॉर्क कैलकुलेट करना है किसके अबाउट? ध्यान ना, अब टॉर्क कैलकुलेट करना है axis के अबाउट। हम्म, अब टेंशन का टॉर्क कितना होगा एसी के अबाउट? टेंशन का टॉर्क axis के अबाउट कितना होगा बताओ? टेंशन की जो लाइन ऑफ एक्शन है वो axis से ही पास कर रही नहीं पास कर रही है? और मैंने क्या लिखवाया था, अगर फोर्स की लाइन ऑफ एक्शन axis से ही पास कर गई तो टॉर्क वहाँ पे क्या होगा? जीरो। भाई टेंशन की जो भी लाइन ऑफ एक्शन है वो axis से पास कर रही नहीं पास कर रही है, तो टॉर्क वहाँ पे क्या हो गया? जीरो। अच्छा, एमजी का टॉर्क कितना होगा? एमजी का अगर टॉर्क देखोगे किसके अबाउट, तो बताओ एमजी की जो लाइन ऑफ एक्शन है वो अगेन axis के पैरेलल है कि नहीं? और एमजी अगर axis के पैरेलल होगा तो उसका टॉर्क भी वहाँ पे क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। तो हम यही बोलेंगे नहीं बोलेंगे कि टेंशन का टॉर्क भी जीरो है और एमजी का टॉर्क भी वहाँ पे क्या है? जीरो है।
लिखा इतना? फिर देखो नेक्स्ट डायग्राम ड्रॉ करो वहाँ पे। और नेक्स्ट डायग्राम में हम लोग क्या शो कर रहे हैं? ये हो गया हमारा ग्राउंड और ये हो गई हमारी वॉल। और यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे इस तरह से हम एक रॉड को लाके प्लेस कर रहे हैं। यहाँ पे हमने इस तरह से एक रॉड को लाके प्लेस किया है। और जब रॉड को लाके प्लेस कर रहे हैं तो रॉड का मास m है, रॉड की लेंथ L है और ये रॉड हमारी रेस्ट में है। रॉड का मास m, rod की लेंथ L और ये रॉड हमारी कैसी है, रेस्ट में। अच्छा, सबसे पहले रॉड का फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ करेगा। ड्रॉ किया फ्री बॉडी डायग्राम रॉड का? बताओ रॉड का जब तुम फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ करोगे तो फोर्सेस कौन कौन से शो किए? सबसे पहले शो करेंगे इसका वेट। वेट कहाँ पे आएगा? इसके centre of mass. Centre of mass का मतलब एल बाई टू हो गया कि नहीं हो गया? बताओ रॉड ग्राउंड के भी कांटेक्ट में है, वॉल के भी कांटेक्ट में है, और कांटेक्ट में आने के बाद दोनों जगह की क्या डेवलप होगी? नॉर्मल। तो यहाँ पे नॉर्मल एन वन, यहाँ पे नॉर्मल एन टू। अब बताओ ये रॉड ऐसी रेस्ट में रह पाएगी क्या? ये रॉड ऐसी रेस्ट में रह सकती है क्या? क्योंकि N2 के कारण, N2 के कारण ये रॉड कहाँ जाएगी? लेफ्ट की ओर। इसका मतलब है कि यहाँ पे क्या आना चाहिए? तो क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि ये जो सरफेस है, ये जो सरफेस है, ये सरफेस वहाँ पे, और क्वेश्चन में ये भी बोल रहा है कि ये सरफेस भी वहाँ पे रफ है। तो जब हम वॉल की बात कर रहे हैं, वॉल भी रफ है। जब हम ग्राउंड की बात कर रहे हैं तो ग्राउंड भी हमारा वहाँ पे क्या है? रफ है। बताओ दोनों रफ होंगे तो दोनों जगह फ्रिक्शन डेवलप होगा कि नहीं डेवलप होगा? बताओ यहाँ पे रॉड की टेंडेंसी पीछे जाने की है कि नहीं है? तो फ्रिक्शन लगा आगे। यहाँ पे रॉड की टेंडेंसी कहाँ है? नीचे जाने की, तो फ्रिक्शन कहाँ लगेगा? तो यहाँ पे F1 होगा और यहाँ पे क्या होगा? F2। अब यहाँ पे कुछ पॉइंट्स मार्क करो जरा। यहाँ पे जो पॉइंट है इसको बोलो A, यहाँ पे जो पॉइंट है इसको बोलो B, और यहाँ पे जो पॉइंट है उसको बोलो C। अब लिखो कैलकुलेट क्या करना है। Find out the torque, find out the torque about an axis, find out the torque, find out the torque, क्या लिखा वहाँ पे? फाइंड आउट, या ऐसा लिखो वहाँ पे, find out the torque about an axis passing through point A. Find out the torque, क्या लिखा? Find out the torque about an axis passing through point A and perpendicular to this board. तो बताओ बेसिकली हम यहाँ पे इस एक्सिस की बात कर रहे हैं, नहीं बात कर रहे हैं? ये एक्सिस कहाँ से पास कर रही है? ए पॉइंट से पास कर रही है, लेकिन इस प्लेन पे या बोर्ड पे परपेंडिकुलर है कि नहीं है? तो हमें ए पॉइंट के अबाउट, यानी एक्सिस जो है एक्सिस पॉइंट ए से पास कर रही है। तो बेसिकली ये अगर एक्स है, ये तुम्हारी वाई है, तो हम टॉर्क किसके अबाउट कैलकुलेट कर रहे हैं? टॉर्क कैलकुलेट कर रहे हैं जेड जेड एक्सिस के अबाउट, जो कहाँ से पास कर रही है? पॉइंट ए से। अच्छा अब बोलो जरा, हम टॉर्क कैलकुलेट करने जा रहे हैं अबाउट एक्सिस जेड जेड जो कि पास कर रही है पॉइंट ए से। तो यहाँ पे एक्सिस है जिससे इस एक्सिस के अबाउट हमें टॉर्क क्या करना है? कैलकुलेट करना है। अच्छा अब जो भी एक्सिस है, एक्सिस यहाँ से पास कर रही है। अब ये देख के बताओ नॉर्मल का और F1 का परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या है इस एक्सिस से? बताओ N1 की लाइन ऑफ एक्शन एक्सिस से पास कर रही है, F1 की लाइन ऑफ एक्शन भी क्या हो रही है? तो N1 और F1 का टॉर्क जीरो है कि नहीं जीरो?
अब ध्यान रखना है, जिस axis के अबाउट टॉर्क कैलकुलेट करने लिए बोलेगा, रोटेशन भी हम उसी के अबाउट इमेजिन करेंगे। तो हमें रोटेशन किसके अबाउट इमेजिन करना है? रोटेशन इमेजिन करना है इस axis के अबाउट। अच्छा, तो इस axis के अबाउट mg rod को कैसा रोटेट कराएगा? अरे ये रॉड है, ये मेरी axis है कि नहीं है? अब बताओ mg यहां पे लग रहा है। अब तुम बताओ, इमेजिन करो कि ये रॉड इस axis के अबाउट रोटेट कर सकती है, ये जो रॉड है इस z axis के अबाउट रोटेट कर सकती है। बताओ इस तरह से अगर हम mg force लगाएंगे तो रॉड इस axis के अबाउट कैसे टर्न करेगी? क्लॉकवाइज रोटेट करने की कोशिश करेगी, एंटी क्लॉकवाइज? क्लॉकवाइज। अच्छा, अब F2 को देखो, F2 force ऐसा लग रहा है कि नहीं लग रहा है? अब इमेजिन करो जरा, कोई रॉड अगर इस axis के अबाउट रोटेट कर सकती है और तुम ऐसा फोर्स लगाओगे तो वो कैसा रोटेट कराएगा? वो रोटेट कराएगा इसको एंटी क्लॉकवाइज। अच्छा, फिर से इमेजिन करो, एक और फोर्स ऐसा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? अब रोटेशन हमें इसी axis के अबाउट इमेजिन करना है। बताओ इस तरह से अगर कोई फोर्स आएगा तो वो कैसा टर्न कराएगा? भाई जैसे ये रॉड है, इस पे अगर फोर्स ऐसा लगाओगे तो ये ऐसा एंटी क्लॉकवाइज जाएगी नहीं जाएगी? ऐसा फोर्स लगाओगे नीचे की ओर तो क्लॉकवाइज जाएगी, ऐसा फोर्स लगाओगे तब भी क्या होगा? तो N2 के कारण भी एंटी क्लॉकवाइज होगा कि नहीं होगा? तो जब हम टॉर्क कैलकुलेट करने जाएंगे किसी axis के अबाउट, तो उसी axis के अबाउट हमें रोटेशन क्या करना है, इमेजिन करना है। अगर टॉर्क की टेंडेंसी एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कराने की है तो साइन कन्वेंशन के अकॉर्डिंग उसको हम पॉजिटिव लेके चलेंगे, और अगर क्लॉकवाइज रोटेट कराने की टेंडेंसी है तो साइन वहां पे नेगेटिव लेके चलेंगे। इसका उल्टा भी कर सकते हो तुम लोग, चाहो तो इसको पॉजिटिव कर दो तो इसको वहां पे क्या कर दो, नेगेटिव कर दो। लेकिन ज्यादातर जो कन्वेंशन रहता है वो ये रहता है कि अगर एंटी क्लॉकवाइज है तो उसको पॉजिटिव मानो और क्लॉकवाइज को क्या लेना है, नेगेटिव लेना है। रब करो इतना, इस डायग्राम को ड्रॉ करेगा। जिस axis के अबाउट टॉर्क उसी axis के अबाउट हमें रोटेशन इमेजिन करना है। और टॉर्क वेक्टर क्वांटिटी है तो इसलिए हमें साइन कन्वेंशन लेके चलना है।
लिख लिया इतना? अब हमें क्या करना है, हमें तो इक्वेशन लिखनी है। अब देखो हमें ये मालूम है किसका टॉर्क जीरो हो चुका है, एन वन और टॉर्क का फॉर्मूला क्या है, जब भी हम axis के अबाउट टॉर्क कैलकुलेट करेंगे तो हमें axis से क्या चाहिए, परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो मान लो ये एंगल जब रॉड रेस्ट में रही होगी तो रॉड कुछ ना कुछ एंगल फॉर्म कर रही होगी। अच्छा ये डिस्टेंस कितना है यहां से लेके यहां तक का? अब ये axis है, बताओ ये axis है और ये mg की लाइन ऑफ एक्शन है कि नहीं? और बताओ इस axis से, इस axis से लाइन ऑफ एक्शन का यही परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा कि नहीं होगा वहां पे? अब ये डिस्टेंस वहां पे क्या होगा, तो अगर ये डिस्टेंस तुम कैलकुलेट करोगे तो कॉस थीटा हो जाएगा x upon L by two. अच्छा mg कैसा रोटेट करा रहा है, क्लॉकवाइज, तो साइन कन्वेंशन क्या लेंगे, mg perpendicular distance L by two cos theta होगा। अच्छा अब इस axis के अबाउट देखो F2 का परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या होगा, F2 की लाइन ऑफ एक्शन यही है कि नहीं है? अब ज्योमेट्री यूज करो, बताओ इस axis से इस लाइन का परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना, L cos theta. F2 कैसा रोटेट करा रहा है, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज? तो क्या लिखेंगे, plus F2 into L cos theta. अब ध्यान रखना N2 कैसा रोटेट करा रहा था, एंटी क्लॉकवाइज, तो N2 का भी क्या लिखेंगे, पॉजिटिव ना। अब बताओ N2 के लिए परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या है, ध्यान रखना ये axis है और ये N2 की लाइन ऑफ एक्शन है, तो यही परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा कि नहीं होगा axis से। और अगर ट्रिग्नोमेट्री यूज करोगे तो साइन थीटा किसके बराबर, तो इस axis के अबाउट अगर देखोगे तो N2 का परपेंडिकुलर डिस्टेंस y है, तो इक्वेशन हो जाएगी N2 into y, y का मतलब क्या हो गया, L sine theta. देखो यही टॉर्क है कि नहीं है वहां पे।
अच्छा, जिस तरह से टॉर्क मैंने कैलकुलेट किया है अबाउट पॉइंट ए, अब सिमिलरली कैलकुलेट करो वहाँ पे टॉर्क, axis कौन सी, जेड जेड, लेकिन ये पास कर रही है पॉइंट सी से, तो यानी ये हमें axis कंसिडर करनी है। axis पास कर रही है सी पॉइंट से और axis हमारी जेड जेड है, तो बताना है इस axis के अबाउट टॉर्क की इक्वेशन क्या लिखेंगे। बताओ axis अगर पास कर गई कहाँ से, सी पॉइंट से, तो अब किसका टॉर्क जीरो हो गया, mg का टॉर्क जीरो हो गया।
M G
हम्म, फिर करो अब जरा क्या करोगे यहाँ पे, ये तुम्हारी रॉड है कि नहीं है, अभी ये रॉड है। अब टॉर्क हम किसके अबाउट देख रहे हैं, about point सी, तो हमें रोटेशन किसके अबाउट इमेजिन करना है, सी पॉइंट के अबाउट।
point C C
mg का टॉर्क तो वहाँ पे zero.
zero
अच्छा, अब सबसे पहले चेक करो यहाँ पे नॉर्मल N1 है कि नहीं है, इस axis के अबाउट रोटेशन होगा।
yes
अब बताओ ऐसा फोर्स लगाओगे N1 तो N1 rod को कैसा रोटेट कराएगा, क्लॉकवाइज। अच्छा, फिर से इमेजिन करो अगर इस तरह का फोर्स लगाएँगे तो वो कैसा रोटेट कराएगा, होगा। फिर सिमिलरली चेक करो अगर इस तरह का फोर्स लगाएँ F2 तो वो इस axis के अबाउट कैसा रोटेट कराएगा, एंटी क्लॉकवाइज। इस तरह का फोर्स लगाएँ N2 तो वो भी कैसा रोटेट कराएगा, तो N2 का एंटी क्लॉकवाइज, F2 का एंटी क्लॉकवाइज, F1 का भी एंटी क्लॉकवाइज, केवल N1 का क्लॉकवाइज। अब लिखो फॉर्मूला वहाँ पे क्या था, फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस।
क्या है बोलो। हम्म, चलो बोलो सी पॉइंट के अबाउट अब क्या बना टॉर्क? पहली इक्वेशन क्या लिखी? N1 के लिए अगर हम N1 की बात करें तो N1 के लिए ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा कि नहीं होगा? कितना था यार ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस सेम x है कि नहीं है वहां पे? तो क्या लिखा वहां पे पहली इक्वेशन? पहली इक्वेशन लिखी minus N one into L by two cos theta होगा। F1 का टॉर्क एंटी क्लॉकवाइज साइन लेंगे पॉजिटिव। बताओ F1 के लिए axis से परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये होगा कि नहीं होगा? ये axis है। बताओ F1 का परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना ट्रिग्नोमेट्री से? L by two sine theta. हम्म, फिर प्लस F2 की बात करोगे तो F2 के लिए परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा कि नहीं होगा? और ये डिस्टेंस x के बराबर होगा कि नहीं होगा? क्योंकि ये भी L by two है, ये भी थीटा है, तो प्लस हो जाएगा F2 into L by two cos theta. फिर प्लस फिर क्या होगा प्लस में? प्लस हो जाएगा वहाँ पे एन टू इंटू अब L by two sine theta. Check करो यही हमारी टॉर्क की इक्वेशन है कि नहीं। तो जब भी हमें किसी axis के अबाउट टॉर्क लिखना होगा, हम रोटेशन उसी axis के अबाउट कंसिडर करेंगे। क्लॉकवाइज हो गया तो नेगेटिव, एंटी क्लॉकवाइज हो गया तो पॉजिटिव, और जो भी टॉर्क है उसका फॉर्मूला हो जाएगा फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। लिखा इतना? नेक्स्ट हेडिंग डालो वहाँ पे, रिलेशन बिटवीन टॉर्क।
Sir point B के अबाउट
वैसे भी कैलकुलेट कर लेना बी के अबाउट, बी के अबाउट भी कैलकुलेट करके देख लेना। अगर बी के अबाउट देखोगे किसका टॉर्क जीरो हो जाएगा,
N two और
बोलो किसका torque zero? N two F two का टॉर्क जीरो। अच्छा अब रोटेशन बी के अबाउट कंसिडर करना है तो बताओ एम जी कैसा रोटेट कराएगा?
Anti
Anti clockwise, N one clockwise, F one, बस। अब साइन लगा देना और इक्वेशन वहाँ पे लिख देना वहाँ पे। अब नेक्स्ट लिखो वहाँ पे relation between, relation between torque and angular acceleration. तो बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, टॉर्क और अल्फा में रिलेशन फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो नेक्स्ट हेडिंग डालो वहाँ पे relation between torque and angular acceleration. अब जैसे देखो हमारे पास एक बॉडी है, हमारे पास एक बॉडी है और ये रिजिड बॉडी अपनी इस axis के अबाउट, हमारे पास रिजिड बॉडी है और ये रिजिड बॉडी अपनी इस axis के अबाउट क्या कर रही है, रोटेट कर रही है। अब बताओ अगर हमारे पास कोई बॉडी है और ये बॉडी अपनी इस axis के अबाउट क्या कर रही है, रोटेट कर रही है। अच्छा ये बॉडी अगर इस axis के अबाउट रोटेट कर रही है तो इस बॉडी के जितने ही पार्टिकल होंगे सभी पार्टिकल क्या कर रहे हैं, सभी पार्टिकल सर्कुलर पाथ पे चल रहे ही नहीं चल रहे हैं। अब मैंने यहाँ पे एक पार्टिकल मार्क किया, ये पार्टिकल M1, ये बताओ पार्टिकल कुछ R1 radius पे चक्कर लगा रहा नहीं लगा रहा होगा। सिमिलरली अगर मैंने यहाँ पे कोई पार्टिकल मार्क किया M2, तो वो भी क्या कर रहा है, वो भी कुछ रेडियस R2 पे क्या होगा। तो अगर ये बॉडी अपनी axis के अबाउट रोटेट कर रही है तो इस बॉडी के जितने ही पार्टिकल हैं सभी पार्टिकल सर्कुलर पाथ पे मूव कर रहे हैं, सबका रेडियस अलग-अलग है कि नहीं है। मान लो एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा है। अब बताओ रिजिड बॉडी की प्रॉपर्टी क्या थी, वहाँ पे रिजिड बॉडी की प्रॉपर्टी लिखवाई थी। हर पार्टिकल का ओमेगा क्या होगा? सेम। ओमेगा का मतलब क्या होता है? ओमेगा का फॉर्मूला यही था कि नहीं था? तो अगर इस बॉडी का एक पार्टिकल एक चक्कर लगाता है तो उतने टाइम में दूसरे पार्टिकल का भी क्या होगा? वो भी एक चक्कर लगाएगा। तो जितने भी पार्टिकल हैं सबकी एंगुलर वेलोसिटी सेम है कि नहीं सेम है? अब इमेजिन करो कि हमारे पास एक ऑब्जर्वर है और ये ऑब्जर्वर ऊपर से देख रहा है, ये रिजिड बॉडी रोटेट कर रही है और हमारे पास एक ऑब्जर्वर है जो ऑब्जर्वर ऊपर से क्या कर रहा है, M1 particle को देख रहा है। बताओ ऊपर से अगर M1 particle को देखेंगे तो M1 particle इस तरह से रोटेट करता हुआ दिखाई देगा या नहीं दिखाई देगा? तो जो ऑब्जर्वर ऊपर से देख रहा होगा उसको डायग्राम कुछ ऐसा दिखाई देगा। किसी टाइम पे पार्टिकल मान लो यहाँ कहीं, बताओ ये axis होगी कि नहीं होगी जिसके अबाउट ये पार्टिकल क्या कर रहा होगा? देखो ऊपर से जब देखोगे तो बॉडी हमें इस तरह से एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करते हुए दिखाई देगी। तो जो ऑब्जर्वर है, ऑब्जर्वर ऊपर से देख रहा है। अच्छा, किसी टाइम पे अगर पार्टिकल यहाँ कहीं है और ये पार्टिकल अगर मूव कर रहा है सर्कुलर पाथ पे, तो इसके पास कितने एक्सेलरेशन हो सकते हैं? दो। हम पॉसिबिलिटीज की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे दो एक्सेलरेशन पॉसिबल है कि नहीं पॉसिबल है? बताओ एक एक्सेलरेशन कहाँ होगा? एक एक्सेलरेशन होगा डायरेक्टेड टुवर्ड्स the centre, और दूसरा एक्सेलरेशन क्या होगा? दूसरा एक्सेलरेशन होगा डायरेक्टेड टुवर्ड्स टेंजेंट। देखो है कि नहीं आप, जो भी पार्टिकल है, पार्टिकल के ऊपर दो एक्सेलरेशन लग रहे होंगे, एक होगा टुवर्ड्स the centre जिसको हम सेंट्रीपिटल बोल रहे हैं, दूसरा वहाँ पे क्या था? टेंजेंशियल। अच्छा, सेंट्रीपिटल का फॉर्मूला याद है कि नहीं याद है? जो भी सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन रहेगा उसको हम आर वन ओमेगा स्क्वायर बोलेंगे, नहीं बोलेंगे? और जो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन रहेगा उसको हम आर वन इंटू अल्फा बोलेंगे। अच्छा, इस पार्टिकल के पास अगर दो एक्सेलरेशन हो सकते हैं तो फोर्स भी कितने हो सकते हैं? दो। तो एक जो फोर्स रहेगा वो कहाँ लग रहा होगा? टुवर्ड्स the, उसको हम सेंट्रीपिटल फोर्स बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे? और जो दूसरा फोर्स रहेगा वो किसके अलोंग लग रहा होगा? तो उसको वहाँ पे हम एफ टी बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे वहाँ? तो जिस पार्टिकल की हम बात कर रहे हैं, इस पार्टिकल पे दो फोर्स लग रहे हैं, एक लग रहा है टुवर्ड्स the centre, दूसरा लग रहा है अलोंग the tangent. अच्छा, इस पार्टिकल पे सेंट्रीपिटल फोर्स कितना होगा?
M one into AC होगा कि नहीं होगा? इस पार्टिकल पे। टेंजेंशियल फोर्स कितना होगा? Tangential force M one into A T होगा कि नहीं होगा? ए टी की वैल्यू पुट कर दो जरा, तो ये हो जाएगा एम वन, और यहाँ पे अगर जाओगे तो ये हो जाएगा M one R one omega square. देखो है कि नहीं है? अच्छा, अब यहाँ से axis पास कराओ जरा, ये axis है कि नहीं? बताओ इस axis से किसकी लाइन ऑफ एक्शन पास कर रही है?
F
जो सेंट्रीपिटल फोर्स होगा बताओ उसकी लाइन ऑफ एक्शन axis से पास कर रही नहीं पास कर रही है? तो इस axis के अबाउट सेंट्रीपिटल फोर्स का टॉर्क तो क्या हो गया?
zero.
Zero. अच्छा, कौन सा फोर्स रहेगा जिसकी लाइन ऑफ एक्शन का परपेंडिकुलर डिस्टेंस रहेगा?
Tangential.
भाई इस axis के अबाउट देख रहे हैं तो सेंट्रीपिटल का टॉर्क तो जीरो। क्यों जीरो? क्योंकि लाइन ऑफ एक्शन कहाँ से पास कर रही है? Axis से। और टेंजेंशियल के लिए परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना?
R R
अबे आर वन, ये axis है ना, तो आर वन क्या हो गया उसका रेडियस, तो टॉर्क कितना बना बोलो? अब जो टॉर्क बनेगा वो torque F T into R one होगा कि नहीं होगा?
yes.
अब ध्यान है ये टॉर्क किस पे देखा है हमने? एक सिंगल पार्टिकल पे देखा है। अच्छा, जब भी हम न्यूटन्स लॉ की बात करते हैं तो पार्टिकल पे फोर्स कौन सा शो करते हैं, इंटरनल या एक्सटर्नल? एक्सटर्नल। भाई एक्सटर्नल फोर्स की हम बात करते हैं, इंटरनल फोर्स तो आपस में क्या होते हैं, कैंसिल आउट होते हैं। तो यहाँ पे जो एफसी और एफटी है वो एक्सटर्नल फोर्सेस है कि नहीं है?
Yes.
अब बताओ एफटी के कारण वहाँ पे टॉर्क बना है वो F T into R one है कि नहीं है? एफटी की वैल्यू पुट करेगा तो बताओ एफटी की वैल्यू पुट करोगे तो वो M one R one square alpha होगा कि नहीं होगा?
Yes.
ये तो एक पार्टिकल का है, दूसरा पार्टिकल होगा तो क्या होगा?
M two R two.
दूसरा पार्टिकल होगा तो सिमिलरली क्या लिखोगे, M two R two square into alpha होगा कि नहीं होगा? भाई दूसरा पार्टिकल होगा तो उसके लिए टेंजेंशियल एक्सेलरेशन क्या होगा, are two into alpha हो जाएगा। वहाँ पे टेंजेंशियल फोर्स उसके लिए क्या हो जाएगा, उसके लिए टेंजेंशियल फोर्स हो जाएगा एम टू इंटू अब बताओ इस बॉडी में ऐसे एन नंबर ऑफ पार्टिकल्स हैं कि नहीं है? तो टोटल के लिए हम क्या करें, इसको इंटीग्रेट कर दें या फिर ऐड कर दें, तो ये कहां तक जाएगा, ये जाएगा M N R N square into alpha. और ये क्या बता रहा है, ये बता रहा है टॉर्क। किसका टॉर्क, इंटरनल फोर्स का या एक्सटर्नल फोर्स का? तो ये ध्यान रखना है। और बताओ ये टोटल टॉर्क होगा कि नहीं होगा वहां पे? सबसे पहले हमने एक पार्टिकल का टॉर्क कैलकुलेट किया, अब ऐसे नंबर ऑफ पार्टिकल्स होंगे, उनके कारण जो टॉर्क बन रहा होगा उसकी इक्वेशन ये बन के आ रही होगी वहां पे। अब तुम यहां से क्या बोलोगे, तुम यहां से बोलोगे जो नेट एक्सटर्नल टॉर्क रहेगा, बताओ अल्फा तो कांस्टेंट है, तो वहां पे क्या आ गया, वहां पे आ गया M one R one square plus M two R two square till, अब बताओ M one R one square plus M two R two square till M N R N square, ये क्या बता रहा है, ये इस पूरी रिजिड बॉडी का इस axis के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया है कि नहीं है वहां पे। तो फॉर्मूला हमारा क्या निकल के आता है, जब भी हम किसी axis के अबाउट नेट एक्सटर्नल टॉर्क देखेंगे तो वो हो जाएगा वहां पे आई इंटू अल्फा। अच्छा एक चीज रुको, यहाँ पे वेक्टर का साइन मत लगाओ, बाद में लगाना। तो यहाँ पे जब हम बाद में देखेंगे वेक्टर का साइन लगाओगे तो अल्फा भी वहां पे क्या है, वेक्टर हो जाएगा वहां पे। तो यही हमारा टॉर्क और अल्फा में क्या है, रिलेशन है। तो सर्कुलर मोशन में याद है, सर्कुलर मोशन में जब हम क्वेश्चन सॉल्व करते थे तो ज्यादातर केस में अल्फा गिवन होता था, नहीं होता था? लेकिन अब सर्कुलर, अब जब तुम क्वेश्चन सॉल्व करो तो अल्फा गिवन नहीं होगा। इस फॉर्मूले से हम अल्फा को पहले वहां पे क्या करेंगे, कैलकुलेट करेंगे। तो जब भी हमें किसी axis के अबाउट टॉर्क कैलकुलेट करना है तो फॉर्मूला होगा आई इंटू अल्फा, लेकिन हम टॉर्क किसका देख रहे होंगे, एक्सटर्नल का। भाई मोशन किसके कारण हो रहा होगा, इंटरनल फोर्स के कारण या एक्सटर्नल फोर्स के कारण? एक्सटर्नल के कारण। तो फोर्स एक्सटर्नल होगा तो टॉर्क भी वहां पे क्या होगा, एक्सटर्नल होगा। अब बताओ ये फॉर्मूला किससे सिमिलर है, तो ये फॉर्मूला बताओ इससे सिमिलर है कि नहीं है? भाई वहाँ पे नेट एक्सटर्नल फोर्स था, यहाँ पे नेट एक्सटर्नल टॉर्क है। वहाँ पे फोर्स को हम लिखते थे मास इंटू एक्सेलरेशन, यहाँ पे हम टॉर्क को लिख रहे हैं आई इंटू। वहाँ पे फोर्स के कारण एक्सेलरेशन बनता था, और सिमिलरली अल्फा किसके कारण बनता है? अल्फा बनता है टॉर्क के कारण। वहाँ पे मास क्या थी? बॉडी की प्रॉपर्टी है जो क्या करती है, उसके मोशन को अपोज करती है, तो वहाँ पे एम अपोज करता है, और यहाँ पे Rotational Motion में क्या चीज अपोज कर रही है? आई अपोज कर रही है वहाँ पे। रब करूँ मैं इतना? अब जैसे देखो यार, यहाँ पे हमारे पास एक रॉड है, और ध्यान है ये डायग्राम मेरा वर्टिकल प्लेन में, जो भी डायग्राम है ये डायग्राम, अच्छा उससे पहले एक चीज और देखो यार, अगर मैं बोल रहा हूँ कि हमारे पास एक रिजिड बॉडी है, ये रिजिड बॉडी है और ये axis है जिसके अबाउट ये रोटेट कर सकती है, ये रिजिड बॉडी है, ये रिजिड बॉडी इस axis के अबाउट क्या कर सकती है? रोटेट कर सकती है। अब मैं तुमसे क्या बोल रहा हूँ, यहाँ पे दो पार्टिकल है, एक पार्टिकल यहाँ पे है और इसके बगल में ही एक और पार्टिकल यहाँ पे है, और इस पूरे को हमने क्या मान लिया, इस पूरे को हमने मान लिया वहाँ पे सिस्टम। अब बताओ इसको अगर हमने सिस्टम मान लिया तो ये पार्टिकल सिस्टम के अंदर का पार्ट है कि नहीं? अब बताओ दोनों पार्टिकल आपस में एक दूसरे पर फोर्स लगा सकते नहीं लगा सकते? लेकिन न्यूटन्स के थर्ड लॉ के अकॉर्डिंग क्या होगा? न्यूटन्स के थर्ड लॉ के अकॉर्डिंग हम ऐसा बोले नहीं बोलेंगे, अगर मान लो पार्टिकल वन ने पार्टिकल टू के ऊपर इस डायरेक्शन में फोर्स लगाया तो पार्टिकल टू क्या करेगा? पार्टिकल टू पार्टिकल वन के ऊपर उतना ही अमाउंट का फोर्स ऑपोजिट डायरेक्शन में लगाएगा कि नहीं लगाएगा वहाँ पे? अच्छा, अब ये तुम्हारी axis थी कि नहीं थी? ये हो गया डिस्टेंस are, perpendicular distance. अब देख के बताओ जरा, ये जो फोर्स रहेगा इस axis के आउट बॉडी को कैसा रोटेट कराएगा? एंटी क्लॉकवाइज। कितना टॉर्क बनेगा? इसका जो टॉर्क बनेगा एफ इंटू are बनेगा कि नहीं बनेगा? इसका भी टॉर्क कितना बनेगा?
ये तो इस axis के अबाउट ये फोर्स कैसा रोटेट कराएगा? तो एक का टॉर्क एंटी क्लॉकवाइज है, दूसरे का टॉर्क क्या है? तो आपस में ये टॉर्क क्या हो गए? कैंसिल आउट हो गए। तो ये ध्यान रखना है, जो भी इंटरनल फोर्स होता है उनका टॉर्क हमेशा क्या होता है? कैंसिल आउट हो जाता है। इसलिए हमेशा हम टॉर्क कौन सा लेते हैं? एक्सटर्नल लेते हैं। इंटरनल फोर्स होगा तो उसका टॉर्क वहाँ पे क्या होगा? कैंसिल आउट हो जाएगा। ये दोनों फोर्स मैंने कौन से शो किए हैं? इंटरनल। तो जो इंटरनल फोर्स होगा उसका टॉर्क वहाँ पे क्या होगा? कैंसिल आउट हो रहा होगा। समझ में समझ में क्या बोलना चाह रहा हूँ? जब भी हमें इंटरनल फोर्स कंसिडर करेंगे तो उनका कोई टॉर्क नहीं बनेगा। टॉर्क हमेशा किसका बनेगा? तो जो भी एक्सटर्नल टॉर्क रहेगा उसको हमेशा हमें क्या लिखना है? और ध्यान ना, टोटल टॉर्क की बात करेंगे, एक फोर्स का टॉर्क नहीं है। जो भी टोटल एक्सटर्नल टॉर्क होता है उसको हमेशा हम आई इंटू अल्फा के बराबर क्या करेंगे? लिखेंगे। अब जैसे देखो वहाँ पे डायग्राम हम ड्रॉ कर रहे हैं वर्टिकल प्लेन में, तो तुम इसको वर्टिकल प्लेन इमेजिन करो। ये वर्टिकल प्लेन है और वर्टिकल प्लेन में हमारे पास एक रॉड है। वर्टिकल प्लेन में एक रॉड है और मैं क्या बोल रहा हूँ, इस रॉड को हमने इस पॉइंट के अबाउट हिंज किया। अब ध्यान, दो वर्ड यूज करते हैं, एक होता है फिक्स्ड और एक होता है हिंज। अब देखो फिक्स्ड और हिंज में डिफरेंस क्या है। जैसे मान लो ये वॉल है, ये मान लो वॉल है, वॉल पे हमने एक रॉड को लाके प्लेस किया इस तरह से, और फिर यहाँ पे हमने एक नेल लिया और नेल को कंटिन्यूअसली हम हैमर से ठोकते गए, और एक टाइम ऐसा आता है कि पूरा का पूरा नेल वॉल के अंदर चला जाता है। अब बताओ, ये अगर तुम्हारी रॉड है, यहाँ पे तुम्हारा नेल है, नेल को इस तरह से हैमर से हम हिट करते गए और फाइनली पूरा का पूरा नेल कहाँ चला गया? वॉल के अंदर चला गया। अब इसके बाद अगर हम रॉड को छोड़ दें तो क्या होगा?
कुछ होगा क्या? वो इसी पोजीशन पे क्या रहेगी? अच्छा, अगर हम थोड़ा सा फोर्स लगाएँगे तो क्या होगा? मूव करेगी, लेकिन इजिली मूव करेगी क्या? जब हम फोर्स लगाएँगे तो टर्न करेगी, हटा देंगे तो वहीं पर रुकी रहेगी। तो ऐसी जो पोजीशन रहती है, इसका मतलब है कि रॉड को हमने वहाँ पे क्या कर दिया? फिक्स कर दिया। दूसरा तरीका क्या है? दूसरा तरीका है कि ये वॉल है, वॉल पे हमने एक नेल को लाके क्या कर दिया? फिक्स किया। वॉल ली, वॉल पे हमने एक नेल को लाके फिक्स किया, लेकिन नेल को हम पूरी वॉल के अंदर लेके नहीं चले गए, नेल का कुछ पार्ट अभी भी वॉल के क्या है, बाहर है। तो ऐसा कई बार हम नेल को फिक्स करते ही नहीं करते हैं वॉल के ऊपर। तो यहाँ पे इस तरह से नेल को हमने क्या कर दिया, फिक्स कर दिया। अब हमने क्या किया, हमने अगले स्टेप में एक रॉड लिया और रॉड में इस रीजन में कैविटी होल क्रिएट कर दिया। और होल क्रिएट करने के बाद इस रॉड को अब हमने यहाँ पे लाके इस तरह से हैंग कर दिया। ऐसा कर सकते नहीं कर सकते? अच्छा, अब यहाँ पे जब हम हैंग करेंगे और छोड़ेंगे तो क्या होगा? ये रुकेगी क्या रॉड? नहीं, जैसे हम छोड़ेंगे ये रॉड क्लॉकवाइज वहाँ पे क्या होगी, टर्न कर जाएगी। ऐसा में तो इस तरह का जब डायग्राम बनता है तो हम उसको बोलते हैं कि रॉड हमारी क्या है, हिंज्ड है। हिंज्ड का मतलब है कि जो भी रॉड है वो रॉड हमारी फ्रीली रोटेट कर सकती है। तो जब मैं कहीं बोलता हूँ कि रॉड को हिंज किया है तो इसका मतलब है कि रॉड जो है वो फ्रीली वहाँ पे रोटेट कर सकती है। अच्छा, एक चीज और देखो, जैसे ये रॉड है, जैसे ये तुम्हारा नेल है, रॉड में ऐसा होल था कि नहीं था? अब इस होल के, इस होल को हमने इससे नेल के ऊपर पास करा, ऐसे रेस्ट में रखा कि नहीं रखा रॉड को? अब बताओ जब रॉड को छोड़ेंगे तो रॉड इस तरह से क्या होगी? अबे रॉड को जब यहाँ छोड़ोगे तो रॉड रोटेट करेगी। तो जब रॉड रोटेट की, मान लीजिए रॉड की कैविटी है, ये कैविटी है और ये तुम्हारी क्या है, नेल है, तो ये जो पोर्शन रहेगा, ये पोर्शन इस तरह रब करेगा नहीं रब करेगा इसके ऊपर? तो यहाँ पे फ्रिक्शन को हमें नेग्लेक्ट करना है। तो जब हम हिंज की बात करेंगे तो इसका मतलब है यहाँ पे नेग्लेक्ट फ्रिक्शन। प्रैक्टिकली ऐसा नहीं होता है, प्रैक्टिकली कुछ ना कुछ वहाँ पे क्या होता है, फ्रिक्शन होता है। लेकिन हम लोग जो सब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे हिंज के, तो वो हिंज हमारा वहाँ पे क्या रहेगा, फ्रिक्शनलेस रहेगा।
इतना है समझ में? अच्छा अब ये बताओ मुझे, इस रॉड को अभी हमने यहाँ पे हिंज किया और अभी रॉड को हमने होल्ड करके रखा है, तो रॉड कैसी है? रेस्ट में। अच्छा, ये रॉड किस axis के अबाउट रोटेट कर रही है? ये हो गया एक्स, ये हो गया वाई, तो ये रॉड बेसिकली जेड axis के अबाउट रोटेट कर सकती है, रोटेट कर सकती है। अब जैसे तुमने रॉड को छोड़ा तो, तो रॉड एंटी क्लॉकवाइज गई या क्लॉकवाइज गई? तो जैसे हम रॉड को छोड़ेंगे तो तुम बोलोगे रॉड यहाँ पे क्लॉकवाइज गई। अब देखो, कोई भी बॉडी उसी डायरेक्शन में रोटेट करने की कोशिश करेगी जिस डायरेक्शन में टॉर्क बनेगा। तो ये रॉड अगर क्लॉकवाइज रोटेट करने की कोशिश कर रही है तो ये ध्यान रखना है, ये रॉड अगर क्लॉकवाइज रोटेट करने की कोशिश कर रही है, इसका मतलब है कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन में कोई टॉर्क बना है। अच्छा, अब देखो, रॉड का अगर फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ करोगे तो यहाँ पे mg होगा कि नहीं होगा? बताओ, इसके अलावा कोई फोर्स है क्या? नहीं है। हिंज की नॉर्मल नहीं आएगी भाई। जब इस तरह से नेल के ऊपर हमने रॉड को हैंग किया तो ये सरफेस कांटेक्ट में है कि नहीं है? कांटेक्ट में होगा तो क्या होगा? अब नॉर्मल कहीं पे भी आए, नॉर्मल ऊपर की ओर आए, नीचे की ओर आए, कुछ भी डायरेक्शन हो, नॉर्मल जो रहेगी वो हमेशा यहीं से पास करेगी, नहीं पास करेगी। और ध्यान, अभी हम डायरेक्शन की बात नहीं कर रहे हैं, आगे हम लोग नॉर्मल के डायरेक्शन की बात भी करेंगे, लेकिन जो नॉर्मल रहेगी वो हिंज से ही पास करेगी, नहीं पास करेगी। नॉर्मल ऐसी भी आ सकती है, नॉर्मल ऐसी भी आ सकती है, नॉर्मल ऐसी भी आ सकती है। आया समझ में इतना? तो बोल रहा हूँ नॉर्मल का डायरेक्शन कुछ भी हो सकता है, अभी हमें डायरेक्शन से मतलब नहीं है। अभी हमने मान लिया नॉर्मल कहां है, ऊपर की ओर है। अब तुम देख के बताओ इस axis के अबाउट किसका टॉर्क बन रहा है। नॉर्मल का टॉर्क क्या हो गया? जीरो। इस axis के अबाउट बताओ mg कैसा रोटेट कराएगा? और मैंने यही बोला है क्लॉकवाइज अगर टॉर्क होगा तो रॉड क्लॉकवाइज ही क्या करेगी? रोटेट करेगी। तो यहाँ पे जो नेट टॉर्क रहेगा वो केवल mg का बनेगा। और बताओ ये mg की लाइन ऑफ एक्शन है कि नहीं है? ये तुम्हारी axis है। बताओ परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना है axis से? तो axis से परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो टॉर्क अब तुम क्या लिखोगे? टॉर्क वहाँ पर लिखोगे mg into L by two. तो जिस टाइम पे हम रॉड को छोड़ेंगे उस टाइम पे mg का टॉर्क होगा, जिसके कारण ये बॉडी कहाँ जाने की कोशिश करेगी? ये बॉडी रोटेट करने की कोशिश करेगी क्लॉकवाइज।
फिर देखो जरा, इसी डायग्राम को मान लो ऐसे इमेजिन करो जरा। देखो जो भी रॉड है, रॉड को हमने फिर से यहाँ पे हिंज किया और अभी हमने रॉड को होल्ड करके रखा है और ये रॉड अभी एंगल फॉर्म कर रही है 60 डिग्री। जो भी रॉड है, रॉड हिंज्ड है और रॉड को अभी हमने यहाँ पे होल्ड करके रखा है। बताओ रॉड इस axis के अबाउट क्या कर रही है? रोटेट कर रही है। बताओ 60 डिग्री एंगल पे अगर तुम रॉड को लाके छोड़ोगे तो रॉड कहाँ जाएगी? रॉड ऐसे क्लॉकवाइज रोटेट करेगी या एंटी क्लॉकवाइज जाएगी? तो इस पोजीशन पे भी अगर तुम रॉड को लाके छोड़ोगे तो ऑब्जर्व करना रॉड क्लॉकवाइज ही रोटेट करेगी। अब बताओ फिर से देख के बताओ टॉर्क कितना बना? टॉर्क कितना बना? हम्म भाई टॉर्क किसका बनेगा पहले बताओ। मैंने इससे पहले क्या बोला, नॉर्मल कहीं पे भी हो, हो सकता है नॉर्मल ऐसा आ रहा हो, नॉर्मल का डायरेक्शन कुछ भी हो सकता है, अभी हमें डायरेक्शन से मतलब नहीं है। तो मान लो एक तो नॉर्मल रहेगा, बताओ इसके अलावा कोई फोर्स है क्या? अब टॉर्क किसका बन रहा है axis के अबाउट बताओ जरा, इस axis के अबाउट टॉर्क किसका? एमजी का। बताओ एमजी का टॉर्क अगर कैलकुलेट करोगे तो उस टाइम पे ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा कि नहीं होगा एक्स? यहाँ से लेके यहाँ तक कितना होता है? तो रिजल्ट क्या हो जाएगा? रिजल्ट हो जाएगा साइन 60। देखो चेक करो ऐसा होगा कि नहीं होगा, साइन 60 हो जाएगा x upon L by two. तो जो भी टॉर्क रहेगा, टॉर्क हो जाएगा M G into X, X हो जाएगा L by two sine sixty. और ध्यान है इसको हम टोटल टॉर्क भी लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। इसका मतलब है कि रॉड अगर किसी पोजीशन पे गिवन है तो उस पोजीशन पे हम टॉर्क कैलकुलेट कर सकते हैं, नहीं कैलकुलेट कर सकते हैं। अच्छा, इससे पहले अभी हमने फॉर्मूला डिराइव किया कि नहीं डिराइव किया? और हमने फॉर्मूला क्या डिराइव किया था कि जो भी नेट टॉर्क है वो आई अल्फा के बराबर था कि नहीं था? और डायग्राम जरा याद करो, डायग्राम हमारा कुछ ऐसा था कि नहीं था, ये रिजिड बॉडी थी और ये रिजिड बॉडी अपनी इस axis के अबाउट रोटेट कर रही थी।
अच्छा, जो भी टॉर्क हमने कैलकुलेट किया था, टॉर्क इस axis के अबाउट कैलकुलेट किया था, नहीं कैलकुलेट किया था?
Yes.
अच्छा, मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी किसके अबाउट निकला था? इसी axis के अबाउट। तो ध्यान रखना है कि जब ये हम फॉर्मूला यूज करेंगे तो फॉर्मूले में क्या चीज ध्यान रखना है, जिस axis के अबाउट टॉर्क होगा उसी axis के अबाउट हम मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या करेंगे, कंसिडर करेंगे। तो बताओ, यहाँ पे जब मैंने रॉड को छोड़ा, यहाँ पे जब हमने रॉड को छोड़ा तो इस axis के अबाउट टॉर्क कितना बना कि नहीं बना? अब टॉर्क को हम क्या लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। अब आई किसके अबाउट लेना है, जिस axis का टॉर्क देख रहे हैं। बताओ इस axis के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है रॉड का, इस axis के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है, तो रिजल्ट हो जाएगा M L square by three into alpha, किसके बराबर ये हो जाएगा एम जी इंटू, अब यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा, यहाँ से हमें मिल जाएगा उस इंस्टेंट पे एंगुलर एक्सेलरेशन। जैसे इससे पहले हम लोग लॉज ऑफ मोशन में फोर्स को मास इंटू एक्सेलरेशन लिखते थे, नहीं लिखते थे? तो हम नेट फोर्स निकालते थे, मास से डिवाइड करते थे, एक्सेलरेशन मिलता था। तो यहाँ पे हम नेट टॉर्क कैलकुलेट करेंगे, नेट टॉर्क को आई अल्फा लिखोगे तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, अल्फा की वैल्यू। तो ये ध्यान रखना, इस फॉर्मूले से हम किसी भी इंस्टेंट पे एंगुलर एक्सेलरेशन कैलकुलेट कर सकते हैं। बताओ अभी एंगुलर एक्सेलरेशन कितना है इस पोजीशन पे, तो बताओ टॉर्क को हम क्या लिखेंगे इस पोजीशन पे, बताओ रॉड कितने, रॉड इस axis के अबाउट रोटेट करेगी, तो अभी भी रोटेशन एंड के अबाउट है कि नहीं है, तो कितना लेंगे मोमेंट ऑफ इनर्शिया,
Yes. M L square by three.
तो M L square by three into alpha किसके बराबर, M G L by two sine sixty. तो यहाँ से कैलकुलेट करोगे तो हमें क्या मिल जाएगा, एंगुलर एक्सेलरेशन मिल जाएगा। और ये क्वेश्चन आईआईटी में आ चुका है इस तरह का, उसमें केवल पूछा गया था कि एंगुलर एक्सेलरेशन कितना होगा, तो फॉर्मूला वही यूज करना है, torque equals to I alpha. लिखा इतना?
करूँ रब मैं इतना?
Yes.
हो गया ना? फिर से देखो रे, डायग्राम जो था, डायग्राम मेरा ऐसा था कि नहीं था? ये तुम्हारी रॉड थी, वर्टिकल प्लेन में थी, रॉड का मास m था, रॉड की लेंथ वहाँ पे L थी, और रॉड को हमने इस पॉइंट के अबाउट हिंज किया है कि नहीं हिंज किया?
Yes.
अच्छा, तो इस पोजीशन पे लाके अगर रॉड को छोड़ें तो क्या होगा? अबे इस पोजीशन पे लाके अगर रॉड को छोड़ें तो रॉड का क्या होगा? रॉड रोटेट करेगी क्या?
नहीं।
नहीं। क्या होगा? इस पोजीशन पे रॉड को लाके छोड़ेंगे तो रॉड हमारी परमानेंटली रेस्ट में रहेगी ही नहीं रहेगी।
Yes.
और अगर बॉडी रोटेट करती है तो उसके पास क्या होना चाहिए? टॉर्क होना चाहिए। अब इस पोजीशन पे फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ करो। इस पोजीशन पे अगर तुम फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ करोगे तो एक तो क्या शो करोगे? कांटेक्ट के कारण नॉर्मल, दूसरा बताओ इस axis से किसी भी फोर्स का परपेंडिकुलर डिस्टेंस है क्या? इस axis के अबाउट अगर देखोगे तो नॉर्मल और एमजी की लाइन ऑफ एक्शन इसी axis से पास कर रही, नहीं पास कर रही? तो बताओ इस axis के अबाउट नेट टॉर्क क्या है? जीरो है। तो इस पोजीशन पे अगर बॉडी को छोड़ोगे तो बॉडी हमारी क्या रहेगी? रुकी रहेगी वहाँ पे। तो खैर ये मोशन की बात नहीं कर रहे हैं, जब भी हमें टॉर्क कैलकुलेट करना होगा तो हमें फॉर्मूला वही यूज करना है, फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। लिखा है इतना? देखो नेक्स्ट टर्म लिखो वहाँ पे कपल, और लिखो इसकी डेफिनेशन लिखो जरा कपल की। लिखो वहाँ पे a pair of forces, a pair of forces each of same magnitude, a pair of forces each of same magnitude, a pair of forces each of same magnitude and acting, and acting in opposite direction. A pair of forces each of same magnitude and acting in opposite direction is called a force couple.
अब जैसे देखो जरा, ये हमारी एक बॉडी है, मान लो ये हमारी यहाँ पे क्या है, बॉडी है। अच्छा, कपल की बात कब करेंगे? भाई देखो ना डेफिनेशन में क्या लिखा है, कपल कब बनेगा? जब किसी बॉडी पे क्या बन रहे होंगे, दो फोर्सेस होंगे। कैसे? इक्वल और, और साथ में क्या होना चाहिए दोनों के बीच में? हाँ वेव्स। देखो कपल की हम बात कब करते हैं, कपल की बात करते हैं जैसे ये बॉडी है, बॉडी में यहाँ पे दो पॉइंट लो और इन दोनों पॉइंट पे हम क्या कर रहे हैं, इक्वल और ऑपोजिट फोर्स अप्लाई कर रहे हैं। यहाँ पे फोर्स एफ है, किस axis के अलोंग? पॉजिटिव वाई, और यहाँ पे, लेकिन जिन दो फोर्स की हम बात कर रहे हैं इन दोनों फोर्स के बीच में सर्टेन डिस्टेंस होना चाहिए, तभी हम कपल की बात करते हैं। तो कपल का मतलब क्या है, किसी बॉडी पे इक्वल और ऑपोजिट फोर्सेस एक्ट कर रहे हैं, लेकिन वो जो फोर्स एक्ट कर रहे हैं उनके बीच में सर्टेन क्या है, डिस्टेंस है। यानी बेसिक क्या है, बेसिकली क्या है, equal and opposite forces separated by a certain distance, तभी वहाँ पे क्या बन रहा होगा, कपल बन रहा होगा। अच्छा, अब जब इस तरह से कपल बनेगा तो ये कपल क्या करेगा? हम्म, अब जैसे टेबल पे अगर पेन पड़ा हुआ है, मान लो टेबल पे एक पेन पड़ा हुआ है और यहाँ पे भी हम एक फोर्स अप्लाई करें और यहाँ पे भी एक फोर्स अप्लाई करें टेबल पे, तो क्या होगा? जब इस तरह से हम फोर्स अप्लाई करेंगे तो ये पेन वहाँ पे रोटेट करे नहीं रोटेट करेगा? कैसा रोटेट करेगा? यहाँ पे अगर इस तरह का फोर्स अप्लाई करो, देखोगे इसका रोटेशन क्लॉकवाइज होगा कि नहीं होगा? तो यहाँ पे अगर तुम देखोगे तो जो बॉडी रहेगी, बॉडी यहाँ पे कैसे रोटेट करने की कोशिश करेगी, बॉडी रोटेट करने की कोशिश करेगी यहाँ पे क्लॉकवाइज। बताओ है कि नहीं है वहाँ पे? अच्छा, अब यहाँ पे कुछ पॉइंट मार्क करो जरा। यहाँ पे एक पॉइंट लो ए, यहाँ पे एक पॉइंट लो बी, और मान लो यहाँ कहीं एक पॉइंट लो सी, और कहीं पे भी ले सकते हैं वहाँ पे, ऐसा कोई फर्क नहीं पड़ रहा हमें।
अच्छा, ये जो बॉडी है इस बॉडी पे इक्वल और ऑपोजिट फोर्सेस लग रहे हैं और इन फोर्सेस के बीच में क्या है? सेपरेशन है, तो हम बोलेंगे इस बॉडी पे क्या बन गया? कपल बन गया वहाँ पे। अच्छा अब बताओ ये जितने भी फोर्स बन रहे हैं इस फोर्स का ए पॉइंट के अबाउट टॉर्क कितना होगा? अगर यहाँ पे हम कोई एक्सिस इमेजिन करें जो कहाँ से पास कर रही है? ए से, बताओ टॉर्क कितना बनेगा? इसका एफ का टॉर्क तो क्या हो गया? जीरो। इसका टॉर्क बनेगा, कैसा रोटेट कराएगा और कितना बनेगा टॉर्क? एफ इंटू डी बनेगा कि नहीं बनेगा? है। अच्छा, बी के अबाउट टॉर्क कैलकुलेट करना जरा। आइए, मैंने टॉर्क कैलकुलेट किया अबाउट पॉइंट ए, अब तुम टॉर्क कैलकुलेट करो अबाउट पॉइंट बी, बताओ किसका टॉर्क जीरो हो जाएगा बी पॉइंट के अबाउट। इस एफ का टॉर्क क्या हो गया? जीरो। ये कैसा रोटेट कराएगा, कितना होगा वो? फिर से चेक करोगे तो रिजल्ट एफ इंटू डी आएगा कि नहीं आएगा? अच्छा, अब आ जाओ नेक्स्ट पॉइंट वहाँ पे अबाउट सी। अब सी पॉइंट के अबाउट इमेजिन करो जरा, बताओ सी पॉइंट जो है वो मान लो कितने डिस्टेंस पे है? एक्स पे। अब बताओ ये फोर्स कैसा रोटेट कराएगा? क्लॉकवाइज, ये भी क्लॉकवाइज, तो दोनों क्या होंगे? ऐड हो जाएँगे। ध्यान ना, मैंने कोई साइन नहीं लिया। वैसे कन्वेंशन क्या था कि अगर क्लॉकवाइज है तो नेगेटिव साइन लगा दो, एंटी क्लॉकवाइज है तो, तो अभी अगर इस पॉइंट के अबाउट लेंगे तो इसका रोटेशन भी क्लॉकवाइज है, इसके कारण भी रोटेशन क्लॉकवाइज, तो हमें सिंपली दोनों को क्या कर देना है? ऐड कर देना है। बताओ इसके लिए परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना है इस एफ के लिए? तो लिखोगे F into X plus F into, बताओ अब इसके लिए डिस्टेंस कितना मिलेगा? इसके लिए जो डिस्टेंस मिलेगा यहाँ से यहाँ तक वो d माइनस एक्स मिलेगा कि नहीं मिलेगा? तो रिजल्ट क्या हो जाएगा? F into D minus X. देखो आएगा कि नहीं आएगा? अब चेक कर लो फिर से, देखो रिजल्ट क्या निकल के आता है। फिर से रिजल्ट निकल के आता है एफ इंटू एक्स। इसका मतलब ये हुआ कि नहीं हुआ कि अगर किसी बॉडी पे कपल बन रहा है, कपल का मतलब क्या है? Equal and opposite forces separated by a certain distance. अगर डिस्टेंस नहीं होगा तो कपल बनेगा क्या? नहीं। कपल क्या कर रहा है? जब भी कपल बनेगा तो कपल बॉडी को क्या करेगा? रोटेट करने की कोशिश करेगा। अब प्रॉपर्टी क्या निकल के आ रही है? प्रॉपर्टी निकल के आ रही है कि अगर किसी बॉडी पे कपल बन रहा है, अगर किसी बॉडी पे कपल बन रहा है, अच्छा जब कपल बनेगा तो नेट फोर्स क्या होता है?
भाई इस बॉडी पे अगर इसको तुमने पूरा सिस्टम मान लिया, इस तरह से इक्वल और ऑपोजिट फोर्सेस हैं जो सर्टेन डिस्टेंस पे क्या हैं, सेपरेटेड हैं, तो, तो इस केस में बॉडी पे, तो जब भी कपल की बात करेंगे तो कपल के केस में बॉडी पे नेट फोर्स क्या होगा? तो ये कंडीशन फुलफिल हो गई, नेट फोर्स जीरो होगा, लेकिन नेट टॉर्क जीरो होगा क्या? नहीं, नेट फोर्स जीरो है लेकिन यहां पे नेट टॉर्क जीरो नहीं है। और ये कैसा रोटेट करने की कोशिश कर रहा है? क्लॉकवाइज। तो जब भी कपल बनेगा तो कपल की प्रॉपर्टी क्या है? बॉडी पे नेट फोर्स जीरो होगा लेकिन नेट टॉर्क जीरो नहीं होगा। अच्छा, नेक्स्ट प्रॉपर्टी ये भी निकल के आ रही है, नहीं निकल के आ रही है कि अगर किसी बॉडी पे नेट फोर्स जीरो है, कपल के केस में नेट फोर्स क्या होता है? तो अगर किसी बॉडी पे नेट फोर्स जीरो है तो इसका मतलब है किसी भी पॉइंट के अबाउट अगर तुम कैलकुलेट करोगे बॉडी पे जो टोटल टॉर्क निकल के आएगा वो तुम्हारा सेम आ रहा होगा। समझ? अगर किसी बॉडी पे नेट फोर्स जीरो रहा है, यहां से अब जनरल रिजल्ट निकल के आ रहा है। जनरल रिजल्ट क्या निकल के आ रहा है कि अगर किसी बॉडी पे नेट फोर्स जीरो है तो हम किसी भी पॉइंट के अबाउट टॉर्क को कैलकुलेट करेंगे, उसकी वैल्यू वहां पे क्या निकल के आएगी? सेम निकल के आएगी। और ये प्रॉपर्टी आगे यूज होगी वहां पे। पहला पॉइंट मैंने क्या बोला कि जब भी कपल बनेगा तो कपल का मतलब है बॉडी पे net force zero, net torque not zero. फिर नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या लिखवाई? नेक्स्ट प्रॉपर्टी लिखवाई कि अगर किसी बॉडी पे नेट फोर्स जीरो है तो हर पॉइंट के अबाउट क्या होगा? टॉर्क सेम होगा। अच्छा, इसका मतलब यह भी है कि नहीं है कि अगर किसी बॉडी पे नेट, अगर किसी बॉडी पे नेट फोर्स जीरो है तो हर पॉइंट के अबाउट टॉर्क सेम आ रहा है। इसका मतलब है कि अगर किसी एक पॉइंट के अबाउट टॉर्क जीरो होगा तो हर पॉइंट के अबाउट टॉर्क क्या हो जाएगा? तो ये रिजल्ट ध्यान रखना है, जिसको अगली क्लास में हम लोग वहां पे क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। मैंने क्या बोला है, अगर किसी बॉडी पे नेट फोर्स जीरो है तो हर पॉइंट के अबाउट टॉर्क क्या है? तो अगर एक पॉइंट के अबाउट टॉर्क हमें जीरो मिला तो हम क्या बोलेंगे? हम बोलेंगे हर पॉइंट के अबाउट टॉर्क कैलकुलेट करके देख लो, वो हमेशा क्या मिलेगा? जीरो मिलेगा। ठीक है, तो इतना पढ़ के आओ, अगले टर्न पे इसी को अपन क्या करेंगे, कंटिन्यू करेंगे वहां पे।